पिछले काफी समय से प्रियांका चोप्रा के फिरसे बॉलिवुड में लोडने की चर्चा थी, फैस भी उन्हें फिरसे बड़े परदे पर देखने के लिए बेसबरी से इंतचार कर रहे थे लेकिन इस बारे कैसी खबर आई है जिसे सुनकर हर कोई हैरान रहे गया, दरसल प् साल बाद एक बार फिरसे साथ दिखेंगे लेकिन अब ऐसा नहीं होने जा रहा है, जी हाँ, प्रियांका चोप्रा ने सल्मान खान की फिल्म भारत में काम करने से मना कर दिया है, प्रियांका चोप्रा के भारत छोड़ने के बाद कयास लगाय जा रहे थे कि उनके हाथ कोई बड़ा प्रोजेक्ट लगा है लेकिन निर्देशक अली अब्बास जफर ने तो कुछ और ही संकीत दिये हैं अली अब्बास जफर ने पुष्टी करते हुए बताया कि भारत में अब प्रियांका चोप्रा काम नहीं कर रही है जफर ने ट्वीट किया कि जी हां प्रियांका चोप्रा अब फिल्म भारत का हिस्सा नहीं है और इसके पीछे बहुत स्पेशल वज़े है उन्होंने बताया कि अभी निक के लिए समय देनाग जरूरी है और हम उनके इस फैसले से बेहत खुश हैं भारत की ओर से प्रियांका चोप्रा को शुब काम नाएं और वो खुश रहें अली अब बास जफर के ट्वीट से साफ जाहिर है कि प्रियांका चोप्रा अब निक जोनस से रिष्टे को आगे बढ़ाना चाहती हैं संभव हैं वो इस साल या अगले साल तक शादी के बंधन में बंध जाएं मुंबई मिर के मुताबिक प्रियांका चोप्रा ने गुरुवार को ही फिल्म में काम करने से मना कर दिया था इससे पहले हाल ही प्रियांका चोप्रा नियू योर्क से मुंबई पहुंची जिसके बाद माना जा रहा था कि वो अगस्त के दूसरे हफ़ते स देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना न भूलें धन्यवाद